बूर्णिंग चिल्डेंस मैं आज क्लास के सेकेंड की इंग्लिस की लेसन नंबर फ़र्स्ट पढ़ाऊंगा ध्यान से सुनिएगा लेसन रीड कराने से पहले मैं काहिना चाहूंगा कि हमारे विद्याले का यूटूब चैनल जो है बन चुका है और उसको सब्सक्राइब करे बेल आइकन दबाके तो आपको न्यू न्यू वीडियो जो है मिलते रहेंगे क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज तो यह रिक्वेस्ट है अमारी अभिवाब कों से तो आए मैं लेसन पर आता हूं ध्यान से सुनिएगा आपका जो लेसन फ़र्स्ट है मैं बुक में भ दिखा हुआ है यहां पर तो मैं रीट करता हूं एड्लाइन को पोयम है वह छोटी से पोयम है पहले मैं समरी बता लेता हूं इसमें एक छोटा सा बच्चा है जो अपनी मां से कह रहा है चान के बारे में कुछ पूछ रहा है तो मां उसको जो है बताती है आई यह में रीट करता हूं Oh, look at the moon, she's signing up there, Oh, mother, he looks like a lamp in the air बच्चा जो है मां से कह रहा है कि मां Oh, look at the moon means, मतलब चान को देखे, She's signing up there, وہ वहां पे चमक रहा है Oh, mother, he looks like a lamp in the air वो यानि कि चान हवा में कैसा लग रहा है लैंप की तरह लग रहा है जैसे कोई एक लाल टेंग जल रहा हो हवा में जैसे आप लोग देखते होंगे रात के अंधेरे में जब चान दिखता है तो लगता है कि वो जो है हवा में दिख रहा हो lamp in the air second जो paragraph है second देखिएगा four line की paragraph है last week she was smaller last week she was smaller and shaped like a bow and shaped like a bow it means last week she was smaller means पिछले सब्ता वह जो है काफी छोटा दिख रहा था means second line देखिएगा and shape like a bow जब छोटा दिखता है चान तो किस तरह लगता है जैसे इंद्धनुस हो जैसे इंद्धनुस के आकार का हो जाता है छोटा सा but now she has grown bigger लेकिन अब जो है वो कैसा है अब बड़ा हो गया है and look like an o and look like an o अब वो कैसा दिख रहा है okay आकार का दिख रहा है जैसे आप लोग alphabet a b c d पाड़ते हैं तो उसमें ओ देखा होगा ओ कैसा बनता है गोला सा रहता है वैसा ही देख रहा है आपको यह देखिए पिक्चर में भी दिख रहा होगा यह मून है बच्चा बच्चा जो है देख र होगा ओके थाइंक यू चुल्डेंस